आज 15 सितंबर को पूरा भारत एम Vishveswaraya जी के जन्मदिन के अवसर पे engineer's day मना रहा है, लेकिन ये जानते हुए बहुत दुख होता है कि आज अगर आप इंजीनियरिंग करते हो अपने माँ बाप के खून पसीने की मेहनत से कमाए हुए रुपए से, तो आप उन पैसे को पानी में डाल रहे हो। क्योंकि भारत में हर साल 15 लाख से भी ज़्यादा engineer's ग्रेजुएट हो रहे हैं, लेकिन उसमें से सिर्फ 10 से 15 परसेंट ही प्रॉपर job तक पहुंच पाता है। बाकी लोग या तो unemployed रहता है या फिर कुछ ऐसी जगह पे काम कर रहे होते हैं जहाँ पे कि engineer's को नहीं होना चाहिए। अगर आप आगे इंजीनियरिंग करने की सोच रहे हो या फिर आपके फैमिली को इंजीनियरिंग कर रहा है या फिर आप इंजीनियरिंग कर भी चुके हो, तो video आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Video को एंड तक देखना, video अच्छा लगे तो video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, उस बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करना, क्योंकि every Tuesday Thursday Saturday channel में वीडियोस कंटिन्यूअसली पोस्ट हो रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स। Engineer's का unemployed होने का मेजर रीजन उनके पास स्किल ना होना है। आज की डेट में जो इंडस्ट्री के लिए स्किल्स की रिक्वायरमेंट है उनके पास देखने को नहीं मिलती है। वो इसलिए होती है क्योंकि भारत का एजुकेशन सिस्टम उन्हें ऐसे तैयार करता है। और सेकेंडली जो कुछ एजुकेशन लेके और कुछ स्किल्स लेके आते भी हैं उनके वो वैकेंसीज वैसे नहीं मिलती है कोर सेक्टर में, इंडस्ट्रीज में, और जब वो वहां तक पहुंचते हैं तो उनका पे स्ट्रक्चर इतना कम होता है जितना कि बहुत ही इजीली पहुंचा जा सकता है IT sector में। लास्ट ईयर 2021 में अन्ना यूनिवर्सिटी में एक बहुत ही मेजर ड्रॉबैक देखने को मिला, जहां पे 75% engineer's को फेल कर दिया गया अन्ना यूनिवर्सिटी में। अन्ना यूनिवर्सिटी नेशन वाइड और इंटरनेशनली भी बहुत ही मानी हुई रेप्यूटेड यूनिवर्सिटी मानी जाती है। अन्ना यूनिवर्सिटी में 70% इंजीनियर सिर्फ इसलिए फेल हो गए क्योंकि आर्टिफिशियल मॉनिटरिंग की गई थी वेबकैम्स के थ्रू, ऐसा वहाँ के फैकल्टी टीचर्स का कहना है। लेकिन उनको ये बात समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर स्टूडेंट फेल होता है तो साथ में टीचर्स भी फेल हो रहे हैं। और 75 साल के इंडिपेंडेंस के बाद भी आज कोई भी यूनिवर्सिटी हमारे कंट्री की थियोरीज को कम करके प्रैक्टिकल्स को इंक्रीज करने या उनके वेटेज को बढ़ाने की बात नहीं करती है। इसलिए भारत के इंजीनियरिंग सेक्टर में रिफॉर्म लाना एजुकेशन में बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि हम लोग ब्रिटिश के कॉलोनियल एरा से आगे बढ़ के एक मॉडर्न हिंदुस्तान की ओर जा सके, जहां पे कि 75 साल के आज़ादी के बाद हम लोग स्किल्स की बात करें, ना कि थियोरी की। सभी यूनिवर्सिटीज़ को फोकस करना चाहिए कि जितने भी प्रैक्टिकल्स होते हैं उसके क्रेडिट पॉइंट्स को बढ़ाया जा सके और ज़्यादा फोकस वहाँ हो, ना कि थियोरी के थ्रू पास किया जाए। सेकेंडली, इंजीनियरिंग कॉलेज में ऐसा देखने को मिलता है कि जितने भी प्रैक्टिकल्स होते हैं वो हमेशा फैकल्टी के ऊपर डिफाइंड होते हैं। उनकी इच्छा होती है तो वो इजीली अच्छे मार्क्स से पास करवाते हैं, अगर इच्छा ना हुई तो फिर कम मार्क्स देके पास करवाते हैं। तो इसको मॉनिटर करना यूनिवर्सिटीज़ को बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि वहाँ पे ज़्यादा फोकस है, उसके क्रेडिट्स और ज़्यादा बढ़ सके। And one of the most important thing is कि जितने भी मीडियोकर कॉलेजेस है पूरी India में, जहाँ पे कि प्रॉपर लैब की फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है, जहाँ पे खुद के स्किल टीचर फैकल्टी नहीं है, उन सारे कॉलेजेस को इंस्टेंटली बंद कर देना चाहिए ताकि आगे चल के और ज़्यादा engineer's पैदा ना हो with graduation of engineering degree only without any knowledge. Colleges को कोशिश करना चाहिए कि एक साल का कम से कम इंटर्नशिप अपने तरफ से वो किसी बढ़िया कंपनी में, सारे कोर सेक्टर कंपनीज में स्टूडेंट्स को करा सके, ताकि उन्हें प्रैक्टिकल नॉलेज बढ़िया से मिल जाए, ताकि जब उनके रिक्रूटमेंट वहां पे हो तो उनको एक डिसेंट सैलरी मिले, डिसेंट पे स्ट्रक्चर मिले।
One of the most important thing is innovation. हमारे इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में कभी भी इनोवेटिव आइडियाज़ की कोई वैल्यू नहीं होती, क्योंकि वहाँ पे फोकस नहीं किया जाता ज़्यादा। वहाँ पे भी फोकस होना चाहिए, उस पर भी कुछ क्रेडिट पॉइंट ज़रूर देने चाहिए ताकि एक अच्छे क्रेडिट बैलेंस के साथ लोग वहाँ पे मेहनत करें, वहाँ पे फोकस करें। और लास्टली जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये सब कुछ फेलियर इसलिए है क्योंकि हमारा सिस्टम फेल हो चुका है, हमारे एडमिनिस्ट्रेटर्स फेल हो चुके हैं जो बैठ के वहाँ पे प्लानिंग कमीशन बनाते हैं, जैसे कि कैसे इंडिया को एजुकेट करना है, कैसे इंडिया को फॉरवर्ड डायरेक्शन में बढ़ाना है। शायद उनकी फेलियर भी यहीं से देखने को मिलती है, क्योंकि इंजीनियर्स इतने ज़्यादा बेरोजगार घूम रहे हैं, जॉबलेस घूम रहे हैं, तो इसमें उनकी भी फेलियर है। आप इस टॉपिक के बारे में क्या सोचते हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और ये वीडियो को शेयर जरूर करना, because this is for a cause. अगर आपको मेरा एफर्ट और मेरा मेहनत अच्छा लग रहा है, अगर आप इस चैनल को पसंद कर रहे हो, इसके वीडियोस को, टॉपिक्स को पसंद कर रहे हो, तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करो, क्योंकि every Tuesday, Thursday, Saturday channel videos continuously post हो रहे हैं, different different good good topics. You so तब तक के लिए बाय बाय।